नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 5 October 2023 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज गुरुवार है, आश्विन मास कृष्ण पक्ष की आज सप्तमी तिथि है। मृगशिरा नक्षत्र रात्रि सात बजकर के चालीस मिनट तक और इसके पश्चात आर्द्रा नक्षत्र है। वरियान योग विष्टिकरण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज वृषभ राशि में रहेंगे प्रातः छह बजकर के उनसठ मिनट तक। इसके पश्चात मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के तेईस मिनट से दोपहर बारह बजकर के दस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज सप्तमी श्राद्ध है और दिव्य महाप्रयोग में बेहद दिव्य चर्चा आपके सूर्य से संबंधित है। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु और राहु युति बनाकर मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, जहां गुरु वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं। चंद्रमा आज गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो चंद्रमा का संचरण मिथुन राशि में है और साथ ही साथ शुक्र सिंह में, बुध और सूर्य युति बनाकर कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं। केतु और मंगल युति बनाकर तुला में और शनिदेव कुंभ राशि में वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं। ये है ग्रह स्थिति। तो गोचर कुंडली में आज चंद्रमा मंगल के नक्षत्र में रहेंगे। प्रातः थोड़ी देर के लिए ये वृषभ राशि में है और इसके पश्चात फिर पूरे दिन मिथुन राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। तो मंगल के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण और गुरुवार का दिन कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है। कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास है, आप अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर सकते हैं, और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए, और कौन सा उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं। इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 10 अक्टूबर दिन मंगलवार, इंदिरा एकादशी व्रत है उस दिन, और ईंट भट्ठे का अगर काम है तो उसमें अग्नि प्रज्वलित करानी है उसके लिए, और मत्स्य कर्म, मछली पालन इत्यादि से संबंधित कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं तो प्रातः आठ बजकर के पैंतालीस मिनट से ग्यारह बजकर के चार मिनट के बीच का मुहूर्त है। इसके अलावा कोई मुहूर्त उस दिन नहीं है। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। कैसी स्थिति है आपकी जन्म कुंडली में आपके सूर्य की? क्या आप दूसरों पर निर्भर रहने की बुरी आदत से परेशान हैं या दूसरों पर आप निर्भर रहते हैं? इच्छा शक्ति की कमी और यदि साहस में कमी है तो समझ लीजिए ये कमजोर सूर्य की पहचान है। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में सूर्य का कमजोर होना जातक के अंदर केवल आत्मविश्वास की कमी नहीं कराता, कहीं ना कहीं ऐसा जातक आत्महीनता का भी शिकार हो जाता है। जन्म कुंडली में सूर्य का कमजोर होना जातक प्रयत्न करने के बावजूद वो मान, वो सम्मान हासिल नहीं कर पाता जो कि बाकी के लोग आसानी से हासिल कर लेते हैं। यदि जन्म कुंडली में आपके सूर्य चंद्रमा के नक्षत्र, जरा ध्यान से सुनिएगा, चंद्रमा के नक्षत्र रोहिणी, हस्त और श्रवण में बैठे हैं और आपकी जन्म कुंडली में यदि चंद्रमा नीच राशि में है, शनि से युत हैं, राहु से युत हैं, तो समझ लीजिए ऐसा सूर्य आपको निसंदेह निराशावादी बना देगा। आपकी बातों से ही पता चलेगा कि आप घोर निराशा में जी रहे हैं। यदि आपकी जन्म कुंडली में सूर्य शनि के नक्षत्र पुष्य, अनुराधा या उत्तरा भाद्रपद में है और ऐसी स्थिति में शनि आपके पीड़ित हैं, जैसे नीच के हैं, राहु से युत हैं, या आपके सूर्य शनि के साथ बैठे हैं और शनि आपके अस्त हैं, तब भी आपके जीवन काल में परेशानी होगी। कई बार ऐसी स्थिति में जातक को कोई ना कोई दीर्घकालिक रोग अवश्य हो जाता है। प्रिय दर्शकों, राहु के नक्षत्र आर्द्रा, स्वाति और शतभिषा में यदि सूर्य हो और ऐसी स्थिति में राहु नीच राशि में हो अथवा राहु जिस राशि में बैठे हो उसका राशिपति नीच का हो जाए तो ऐसा जातक मानसिक रोगी हो जाता है, मंद बुद्धि हो जाता है। जन्म कुंडली में ऐसी कोई भी स्थिति है आपके और जिसके चलते आप आत्मविश्वास अपना खो रहे हैं, आपका सूर्य आपको अपना श्रेष्ठ परिणाम नहीं देने दे रहे हैं, आप बेहतर कर रहे हैं परंतु वो बेहतर परिणाम आपको नहीं मिल रहा है, वो सम्मान नहीं मिल रहा है। एक उपाय करिए, भगवान शिव की आराधना प्रारंभ कर दीजिए। प्रत्येक सोमवार को 5 बिल्वपत्र ले लीजिए और उस पर राम राम लिख करके शिवलिंग पर चढ़ाइए और नमः शिवाय इस मंत्र का 3 या 5 माला जप करना प्रारंभ करिए। देखते ही देखते सूर्य आपके ठीक हो जाएंगे और जो भी आपके जीवन काल में परेशानी है सूर्य के कारण वो आपकी दूर होगी। प्रिय दर्शकों, सूर्य को ठीक करने के लिए मैंने 20 सरल उपाय ऐसा एक वीडियो बनाया था। मैं यहां पर उस वीडियो का लिंक दे रहा हूं। यदि अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो को जाकर के देखिए और उन उपायों को करके भी आप अपने सूर्य को ठीक कर सकते हैं। यहां एक और बात बता दूं, जन्म कुंडली में सूर्य का ठीक होना वैसे भी बेहद आवश्यक है क्योंकि सूर्य ग्रहों के राजा हैं और अगर आप की कुंडली में सूर्य कहीं से भी कमजोर पड़ जाएं तो वो आपके साथ-साथ आपके पूरे परिवार की स्थिति को कमजोर कर देंगे। जब आप कमजोर तो सीधी सी बात है आपके साथ-साथ जितने भी लोग जुड़े हैं उनके ऊपर भी उसका प्रभाव पड़ेगा। सूर्य को अपने ठीक करिए। सूर्य को ठीक करने का जो भी सरलतम उपाय मैं बताता रहा हूं, विशेष करके रविवार के दिन आपको सूर्य की आराधना करने का, वो भी आप करिए, आपके सूर्य ठीक हो जाएंगे। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आज आपकी राशि से द्वितीय भाव में है। ये चंद्रमा प्रातःकाल राशि परिवर्तन करके आपकी राशि से तीसरे भाव में, तृतीय भाव में प्रवेश कर जाएंगे। रहेंगे पूरे दिन मंगल के ही नक्षत्र में। अब देखा जाए तो मंगल के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण गुरुवार का दिन आपके लिए बड़ा ही गजब का है दिन। समझ लीजिए कि बस ओवर कॉन्फिडेंस मत पाल लीजिएगा, बाकी आत्मविश्वास के साथ तब तो आप आगे बढ़िए। आपके लिए आज कुछ भी मुश्किल नहीं है। कुछ नया करने की सोच रहे हों, कुछ ऐसा करने की सोच रहे हों जो औरों के लिए बड़ा कठिन है, समझ लीजिए आज वो आपके लिए बेहद आसान हो जाएगा।
आज ऐसे ही कार्यों को करने में मजा आएगा और ऐसे कार्यों को करके आप सफलता भी हासिल करेंगे। छोटे भाई बहनों के साथ संबंध में यदि कहीं कोई परेशानी थी, वो परेशानी भी आज दूर हो सकती है। छोटे भाई बहनों के साथ संबंध को मधुर बनाने की कोशिश करिए। छोटे भाई बहनों से संबंधित कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। विशेष करके प्राइवेट सेक्टर से जुड़े हुए हैं तो प्रमोशन से संबंधित कोई सूचना आपको मिलने वाली है। धन लाभ के जहां योग बन रहे हैं, वहीं किसी न किसी और माध्यम से भी आज आपको धन प्राप्त होने वाला है, लाभ प्राप्त होने वाला है। यानी कुल मिलाकर के समझिए तो आज का दिन बहुत अच्छा है। व्यापारियों की बात की जाए तो व्यापारिक दृष्टिकोण से दिन बहुत अच्छा है। किसी रिश्तेदार के यहाँ जा रहे हैं मिलने जुलने के लिए तो जा सकते हैं, हालांकि धन खर्च होगा लेकिन दिन ठीक है। लेन देन के मामले में जरा सावधानी बरतिएगा, आज किसी को धन उधार मत दीजिएगा। और फिर से उस बात को दोहरा देता हूं, ओवर कॉन्फिडेंस आज आपके लिए घातक है। ओवर कॉन्फिडेंस में कोई फैसला मत लीजिएगा, इससे नुकसान होगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से दिन ठीक है, जीवन साथी का भी पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। और विद्यार्थियों की बात करूं तो दिन बढ़िया रहने वाला है, मन प्रसन्न रहने वाला है, फलतः पढ़ाई में आपका मन लगेगा। विद्यार्थियों के लिए दिन ठीक है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में यदि कोई परेशानी जैसे पेट में जलन इत्यादि की स्थिति थी तो खान पान पर ध्यान दीजिएगा, बाकी स्वास्थ्य में कहीं कोई दिक्कत नहीं रहने वाली है। आज गोग्रास अवश्य निकालिएगा अपने खाने में से, पहले निकाल करके गाय को दे दीजिएगा। लकी अंक नौ, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। और निवेश इत्यादि करते हैं अवश्य करिए। वृषभ के जातकों की यदि बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर है, राशि परिवर्तन करके आपकी राशि से दूसरे भाव में जाकर के धन लाभ की स्थिति आपके लिए बना रहे हैं। कुल मिलाकर के देखें तो दिन ठीक है, परंतु वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, कड़वी वाणी के प्रयोग से बचना होगा, नहीं तो जो लोग आपसे सदैव सहमत रहते थे वो भी आज असहमत हो जाएंगे, नहीं तो आपके दोस्त भी आज आपके विरुद्ध हो जाएंगे। आप चाहते हैं कि औरों का साथ मिले, जो आपके अपने हैं उनका साथ मिले, तो इस बात का जरा ख्याल रखिए। बाकी वैसे कार्यस्थल पर दिन ठीक है, व्यस्तता आज आपकी थोड़ी ज्यादा रहेगी, परंतु आज के दिन को आप आम दिन मत समझिए, संघर्ष भरा दिन। और हाँ, ये जरूर ध्यान रखिए कोई बड़ा परिवर्तन आपको नहीं करना, कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो वो नहीं करना। जो कार्य पहले से ठीक चल रहा है उसको और बढ़िया बनाने के लिए आपको प्रयत्न करना है। किसी भी तरह की स्थिति से निपटने में आप सक्षम हैं, बस धैर्यपूर्वक आपको काम करना है। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। दिमाग में एक के बाद एक ऐसे आइडियाज उत्पन्न होंगे जिस पर काम करके आपको बड़ा और जबरदस्त लाभ होने वाला है। बस किसी का अपमान मत करिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से भी आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। जीवन साथी से आपको सहयोग मिलेगा, संबंध में मधुरता आएगी। प्रेमियों के लिए आज के दिन को अच्छा कहा जाएगा और जितने भी लॉ फील्ड के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। कानून के क्षेत्र से जुड़े जो लोग हैं, जिनका काम व्यवसाय ही वकालत इत्यादि का है, उनके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जिनको गले में दर्द इत्यादि की शिकायत थी या गले से संबंधित कोई रोग था तो आपको उससे परेशानी से मुक्ति मिलेगी, राहत मिल जाएगी। आज घी का दिया देवी के मंदिर में अवश्य जाकर के जलाइएगा। लकी अंक आपके लिए आज दो है, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश जानकार की राय से कीजिए।
मिथुन के जातकों की बात करूं तो सावधानी जरूरी है। गोचर कुंडली की स्थिति आज कोई ऐसी स्थिति बना रहा है कि आप मानसिक रूप से परेशान रहेंगे। कोई ऐसी सूचना आपको मिल सकती है जो कि आपको मानसिक रूप से अशांत करे। सोचे हुए कार्यों में छोटी मोटी बाधा उत्पन्न होने वाली है। नौकरी के लिए प्रयत्नशील हैं तो भी कहीं ना कहीं सफलता आपकी बाधित होती दिखाई पड़ रही है। कार्यक्षेत्र में परेशानी है। व्यापारियों को भी बहुत सचेत रहना है। मेहनत के बावजूद वो उचित सफलता मिलते दिखाई नहीं पड़ रही है जिसका कि आप हकदार हैं। सबसे पहली बात जिसे आपको नोट करके रखना चाहिए, आज कोई भी जोखिम भरा कार्य मत करिए। कर्ज लेना और देना दोनों आपके लिए नुकसानदेह है, इससे बचिए। किसी को नीचा दिखाने की कोशिश बिल्कुल मत करिए और जीवन साथी का सम्मान बहुत जरूरी है। जीवन साथी से किसी भी तरह से मतभेद मत करिए और जितना हो सके अपना संबंध मधुर बनाए रखने का प्रयत्न करिए। बात यदि विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए भी यही सलाह है, मेहनत जितना हो सके अधिक से अधिक करिए, तब जा करके परिणाम अच्छा मिलेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में आज थोड़ी परेशानी है, कहीं ना कहीं आलस्य की स्थिति कह लीजिए। वाहन चलाते समय सावधानी बहुत आवश्यक है और कोई ऑपरेशन इत्यादि है तो उसके लिए भी कोई दिन बहुत अच्छा आज का दिखाई नहीं पड़ रहा है। आज गायत्री मंत्र का आपको इक्कीस बार जप करना चाहिए। लकी अंक दो, लकी कलर पिंक, निवेश आपको नहीं करना। कर्क के जातकों की बात कर लेते हैं। मन लगा करके काम करना होगा आपको। दिन ठीक है, लेकिन छोटी मोटी परेशानियां उत्पन्न होंगी। कार्यक्षेत्र में साथ के लोग ही आपके लिए परेशानी का कारण बनेंगे, परेशानी खड़ी करेंगे। अच्छी बात यह है कि समस्याएं जो भी आएंगी वो आसानी से सुलझेंगी, परंतु सावधानी आपको भी बरतनी है। किसी के लिए गलत टीका टिप्पणी करना, सुनी सुनाई बात पर विश्वास करके किसी के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग करना, इससे आपको बचना होगा। इसके चलते आप परेशानी में पड़ जाएंगे, रिश्ते बिगड़ सकते हैं। कार्यस्थल पर किसी भी तरह से किसी भी तरह से विपरीत का अपमान मत करिएगा, नहीं तो आप किसी बड़ी मुसीबत में पड़ेंगे। बाकी मैं एक सलाह दूंगा, दिन ठीक है, आपको शांति से इस दिन को बीत जाने देना चाहिए। किसी से व्यर्थ में उलझिए मत। धन संबंधी मामलों में थोड़ी चिंता रहेगी जरूर, हालांकि बाद में स्थिति ठीक हो जाएगी। और बात यदि व्यापारियों की करें तो व्यापारिक दृष्टिकोण से वैसे तो दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है, पर व्यापार में बहुत ज़्यादा रिस्क लेने की सलाह मैं नहीं दूंगा। शांति से जो आ जा रहा है कमाइए, अच्छे से कमाइए, बिल्कुल निवेश इत्यादि भी कर रहे हैं तो बहुत सावधानी के साथ। तो लोभ के कारण आज धन हानि होने वाली है। किसी को पैसा मत दीजिएगा, दिया हुआ पैसा वापस पाने के लिए आपको जरूर प्रयत्न करना चाहिए। और सबसे जरूरी बात, आज कर्क राशि के जातक किसी भी तरह के बहस और विवाद से दूरी बना करके रखें। बात विद्यार्थियों की कर लें तो आज सावधानी जरूरी है। ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के कोई निर्णय मत लीजिएगा, नहीं तो आपका नुकसान होगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में परेशानी है, पुराना रोग आपको परेशान कर सकता है, मानसिक अशांति की स्थिति बनेगी, तो स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। आज शिवलिंग पर जाकर के बिल्वपत्र अर्पित कराइए, इससे आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक एक और लकी कलर आपके लिए सफेद है। निवेश करिए जानकार की राय से।
सिंह के लिए दिन बहुत अच्छा है, हर तरह से बहुत बढ़िया। यूं समझ लीजिए कि आज जो भी अब तक के ऐसे कार्य थे जो बाधित थे, किसी कारण से नहीं बन पा रहे थे, वो सभी कार्य आज बनेंगे। कहीं आपका पैसा फंसा हुआ था, वो पैसा वापस आएगा। आज आपके प्रबल प्रतिद्वंदी, विरोधी, शत्रु भी आपके सम्मुख खड़ा होने की हिम्मत नहीं करेंगे। कार्यस्थल पर दिन बहुत अच्छा है, भाग्य आपके साथ है, सब कुछ आपके लिए आसान होता दिखाई पड़ रहा है। किसी भी तरह की परिस्थिति से आप आसानी से निपट सकते हैं। यूं समझ लीजिए कि आज का दिन पूरी तरह से आपके लिए सफलता प्रदायक है। व्यापारियों की बात करूं तो दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। व्यापार में आज का दिन आर्थिक दृष्टिकोण से आपको मजबूती देने वाला है। आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी। पर एक बात ध्यान रखिएगा, आज सुनी सुनाई बात पर विश्वास नहीं करना और किसी अजनबी पर भरोसा करके धन उधार मत दीजिएगा या पैसा कहीं मत निवेश करिएगा। अचल संपत्ति से संबंधित अगर कोई कार्य कर, कर रहे हैं या कोई अचल संपत्ति खरीदने की सोच रहे हैं या बेचने की सोच रहे हैं तो यहां पर अजनबी पर आज भरोसा करना आपके लिए खतरे से खाली नहीं है। भावनाओं में बहकर के कोई बड़ा निर्णय मत करिएगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज का दिन ठीक है। दाम्पत्य आपका सुखद दिखाई पड़ रहा है। विद्यार्थियों की बात करी जाए तो विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी लेकिन ठीक है। स्वास्थ्य के मामले में मानसिक तनाव आपको जरूर रहेगा और हो सकता है भूख न लगने की कमी भी आज आपको महसूस हो। स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी है, सावधानी बरतिएगा। आज गणेश जी की शरण में आइए, गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ या श्रवण करिए। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश आप अवश्य करिए। कन्या के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली की स्थिति आपके लिए भी ठीक है। मानसिक ऊर्जा जबरदस्त रहने वाला है। धन संबंधी मामलों में यदि कहीं कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। विशेष करके बैंक से ऋण लेने के लिए प्रयत्नशील थे तो आपका ये काम बनने वाला है। करियर में किसी भी तरह की कोई परेशानी, उतार चढ़ाव या किसी भी तरह की कोई चिंता थी, वो चिंता दूर होगी। समझ लीजिए करियर से संबंधित कोई खुशखबरी मिलने वाली है। कार्यस्थल पर जहां भी आप रहें साथ के लोगों का सहयोग मिलेगा। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं अच्छा कहूंगा। सोच समझ करके बस निर्णय लीजिए, आपका दिन आपको फायदा देगा। आज वाद विवाद, लड़ाई झगड़ा, प्रतिस्पर्धा, ये शब्द ध्यान से रखिए, सुनिए, किसी भी प्रकार के व्यापारिक प्रतिस्पर्धा में आपको पड़ने की आवश्यकता नहीं है। और कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो बेहद सावधानी के साथ। अच्छी बात यह है कि आज दोस्त आपके लिए सहयोगी होंगे, बल्कि दोस्त से सलाह लेकर के कोई काम करिए तो और ज्यादा आपके लिए अच्छा होगा। इससे आपको फायदा भी मिलेगा और दिल की बात हर किसी से आपको शेयर नहीं करनी चाहिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज कन्या राशि के जातकों के दिन को ठीक कहा जाएगा। हालांकि छोटी मोटी किसी बात को लेकर के प्रेमी से अनबन की भी संभावना है, जरा वाणी पर संयम रखिएगा, नहीं तो इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत का अनुकूल परिणाम मिलने वाला है। विशेष करके अगर आप मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं तो श्रेष्ठ परिणाम लेकर के आ रहा है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में वैसे कोई परेशानी तो नहीं है, खान पान पर ध्यान दीजिए और मसालेदार चीजों का उपयोग आज ना करिए। सभी कन्या राशि के जातक आज देवी सूक्त का पाठ या श्रवण करें। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी है और निवेश आप कर सकते हैं।
तुला के जातकों के लिए भी दिन कमोबेश ठीक दिखाई पड़ रहा है। कल की अपेक्षा तो दिन ठीक ही है, भाग्य का साथ मिलेगा, आप अपने प्रयास में सफल भी रहेंगे। तो वहीं कार्यस्थल पर भी अगर देखा जाए तो जो उच्चाधिकारी हैं वो कहीं ना कहीं आपसे प्रभावित होंगे। आपसे प्रभावित हुए बिना आज कोई नहीं रह सकता। आपके काम की तारीफ होगी। संभवतः जहां कुछ विशेष बड़ा लाभ आपको हो सकता था वो नहीं होगा। मैं आज आगाह करता हूं उन लोगों को जो राजनीति से जुड़े हुए हैं, जरा सचेत रहें। सरकारी नौकरी करने वालों को भी आज विशेष सावधानी बरतनी है, परंतु जो लोग नौकरी का प्रयास कर रहे हैं, नई नौकरी के लिए प्रयत्नशील हैं, उन्हें शीघ्र ही कोई अच्छा ऑफर मिलने वाला है। या आप नौकरी में हैं और परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो भी आपको शीघ्र ही अच्छा ऑफर मिलने वाला है। व्यवसायियों की बात करूं तो व्यवसायिक दृष्टिकोण से दिन बढ़िया है। व्यवसाय में बस कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो हर तरह से जो भी संभावना है, हर संभावना पर विचार कर लीजिएगा। बाकी आज बड़ों की सलाह लेकर के अगर आप काम करते हैं, कोई निर्णय लेते हैं तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को ठीक कहा जाएगा। आज प्रेमी पर खर्च आपका अधिक होने वाला है। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो दिन अच्छा है। करियर में आज का दिन यूं समझ लीजिए कड़ी चुनौती पेश करेगा। मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी और मेहनत के बाद ही सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो रक्तजन्य विकार की संभावना है, तो स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना होगा। आज रुद्र सूक्त का पाठ है, आप श्रवण करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू है। निवेश कर सकते हैं जानकार की राय से। तो वहीं वृश्चिक के जातकों को भी सावधानी बरतनी होगी। दिन ठीक है, काम बनेंगे, परंतु चिंता रहेगी। वाहन चलाते समय सावधानी जरूरी है। आज दुर्घटना की संभावना है। वैसे तो आपके हर कार्य में आपको सफलता मिलने वाली है, लेकिन कहीं ना कहीं परिस्थितियां आपके विपक्ष में भी हैं। छोटी मोटी बाधाएं आएंगी। कोई भी ऑफर हाथों हाथ स्वीकार मत करिए, कोई भी जोखिम भरा कार्य मत करिए। अगर सफलता की चाह है तो आज सावधानी बरतिए। आज आपकी सावधानी में ही सफलता है। व्यापारियों की बात करूं तो दिन मिला जुला ही मैं कहूंगा। आपको किसी भी तरह का जोखिम भरा कोई कार्य नहीं करना चाहिए, जोखिम भरा कोई निवेश नहीं करना चाहिए, किसी को धन उधार नहीं देना चाहिए। और किसी रिश्तेदार के यहाँ जाने की सोच रहे हों, विशेष करके अगर कहीं से मदद की उम्मीद है तो आज मत जाइए, क्योंकि ये उम्मीद ही है, मिलना कुछ नहीं है। एक और बात, आज ऋण लेन देन के दृष्टिकोण से भी दिन ठीक नहीं है और प्यार का इजहार करने के लिए भी आज का दिन ठीक नहीं है, यानी सकारात्मक परिणाम नहीं मिल रहा है। विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, बस थोड़ी मेहनत ज़्यादा पड़ेगी, लेकिन दिन अच्छा है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य के मामले में अगर किसी पुराने रोग से ग्रसित है तो वो पुराना रोग आपका खत, खत, खत्म हो जाएगा, स्वास्थ्य ठीक है। महामृत्युंजय मंत्र का आज इक्कीस बार जप कर लीजिएगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके, आप, आपके लिए आज लाल है। निवेश कर सकते हैं जानकार की राय से।
धनु के जातकों की बात कर लेते हैं। ठीक है दिन, भाग्यवान हैं आप, भाग्यशाली रहने वाले हैं आप। बस सकारात्मक सोच और इसके साथ आगे बढ़िए। गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो हर तरह से आपके पक्ष में है। सप्तम का चंद्रमा जैसे ही परिवर्तन करेंगे आपके लिए बढ़िया स्थिति उत्पन्न करेंगे। बस जीवन साथी के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिएगा, नहीं तो इसके परिणाम स्वरूप दिन खराब होगा। जीवन साथी का सम्मान करेंगे, इसके परिणाम स्वरूप दिन अच्छा होगा। आपके द्वारा लिया गया फैसला फायदेमंद होगा। भविष्य को लेकर के यदि कोई कोई बड़ी योजना आपके मन में है, कोई महत्वपूर्ण कदम उठाने की सोच रहे हैं तो दिन बहुत ही अच्छा है। ऑफिस हो या फील्ड वर्क, दिन बढ़िया है। ऑफिस में बल्कि आपके विचार को अधिकारी वर्ग बहुत गंभीरता से लेंगे। और आज आप कोई बड़ा कदम उठाने की सोच रहे हो, कोई नया कार्य, कोई बड़ा कार्य करने की सोच रहे हो जिससे आगे चल करके आपको अच्छा खासा लाभ मिले, कर सकते हैं। दिन फायदा देने वाला है। व्यवसायियों के लिए दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यवसाय को बढ़ाने के लिए जो भी निर्णय आपसे लेते बने आपको ले लेना चाहिए। दिन अच्छा दिखाई पड़ रहा है। और आर्थिक दृष्टिकोण से भी आज के दिन को मैं आपके लिए मजबूत कहूंगा। आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत दिखाई पड़ रही, परंतु विपरीत का सम्मान करिएगा। विपरीत के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग भूले से भी मत करिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को ठीक कहा जाएगा। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो मेहनत थोड़ी अधिक करनी पड़ेगी तब जाकर के सफलता, लेकिन हर तरह के अध्ययन के लिए दिन ठीक है। आप किसी भी फील्ड के विद्यार्थी हैं, सफलता आपको मिल जाएगी। और स्वास्थ्य के मामले में देखें थोड़ी सावधानी जरूरी है, मानसिक अशांति होगी। आज प्रातःकाल कबूतरों को दाना दे दीजिएगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। निवेश इत्यादि करते हैं, कर सकते हैं। मकर के जातकों को जिद्द करने से बचना चाहिए। आज सावधानी बेहद आवश्यक है। सफलता बाधित दिखाई पड़ रही है। विवाद अगर पूर्व से चला आ रहा है तो वह विवाद बड़ा रूप ले सकता है। खान पान पर ध्यान दीजिए और छोटी मोटी परेशानियां पूरे दिन रहने वाली हैं। कार्यस्थल पर भी आपको विवाद से बचना चाहिए, वाणी पर अपने संयम रखना चाहिए। ऋण लेना और देना दोनों आज आपके पक्ष में नहीं है। विवाद की स्थिति में परेशानी में पड़ सकते हैं। वाहन से दुर्घटना की संभावना है तो इससे भी सावधानी बरतिए और बहुत समझदारी के साथ ही कोई फैसला करिए। आज का दिन कुछ ऐसी परेशानियां भी उत्पन्न करने वाला है जिसका कि आपके पास सही काट नहीं है। आप परेशानी में पड़ सकते हैं। किसी गैर कानूनी काम का हिस्सा मत बन जाइएगा। ऑनलाइन फ्रॉड का भी शिकार हो सकते हैं, सो जरा सोच समझ करके ही आज इंटरनेट का इस्तेमाल करिएगा। बहस और विवाद से दूर रहिए। लव लाइफ के मामले में भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा और कमोबेश अगर देखें तो दाम्पत्य जीवन में भी कलह की स्थिति दिखाई पड़ रही है। तो कुल मिलाकर के आज बहुत सचेत रहना है, दिन ठीक नहीं है। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो आपके लिए दिन ठीक है। कोई अच्छी खबर आपको मिलेगी, विशेष करके अगर आप मेडिकल फील्ड के विद्यार्थी हैं, लॉ फील्ड के विद्यार्थियों के लिए भी दिन ठीक है, कोई अच्छी सूचना आपको मिलने वाली है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थोड़ी थकान भी है, चोट चपेट की घटना भी है, मानसिक अशांति भी है। आज सफेद चंदन घिसिए और उसका तिलक पहले भगवान को लगा करके फिर अपने माथे पर लगा लीजिएगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज जामुनी है। निवेश नहीं करना।
सावधानी बरतनी है कुंभ के जातकों को भी, व्यस्तता बनी रहेगी, या यूं कहिए कि अस्त व्यस्त रहने वाला है दिन। दिमाग आज आपका बड़ा जबरदस्त काम करेगा, जो भी फैसला लेंगे उससे आपको सफलता भी मिल जाए, परंतु कहीं ना कहीं आपकी योजना उस तरह से सफल नहीं होते दिखाई पड़ रही है जिस तरह से आपके दिमाग में खिचड़ी पक रही है। नहीं, सफलता बाधित होते या सफलता पर प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। कार्यस्थल पर भी दिन साधारण जा रहा है, जो साथ के लोग हैं उनका सहयोग नहीं मिलेगा, उच्चाधिकारियों से भी वो जो उम्मीद थी सहयोग की वो नहीं मिल पाएगी। व्यापारियों को व्यापार में आज परेशानी रहने वाली है। आज कोई बड़ा निवेश इत्यादि ना करें और धन लेन देन के दृष्टिकोण से भी दिन ठीक नहीं दिखाई पड़ रहा है। भावनाओं में बहकर के आपको कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए, किसी से कोई वादा नहीं करना चाहिए। लव लाइफ के मामले में भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से भी आज का दिन ठीक नहीं है, सो प्यार का इजहार आपको नहीं करना चाहिए। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए भी दिन साधारण दिखाई पड़ रहा है, कुछ बहुत अच्छा तो नहीं है। हाँ, कोशिश करिए, अगर कोशिश करेंगे तो सफलता मिल जाएगी। विशेष करके ये कोशिश करने की सलाह मैं उन लोगों को दे रहा हूं जो बैंकिंग फील्ड के विद्यार्थी हैं। स्वास्थ्य के मामले में नींद की कमी, थकान महसूस होगा। जो ब्लड प्रेशर के रोगी हैं वो अपने स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आज इक्कीस बार जप करिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए, लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है और निवेश से आपको बचना है। मीन के जातकों का दिन ठीक है, भाग्य आपके साथ है, अपनों का सहयोग मिलेगा, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी, भाग्य का भी साथ मिलेगा, भाग्य के सहयोग से आपके सारे काम बनेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। करियर में अगर कहीं कोई चिंता थी वो चिंता दूर होगी, उच्चाधिकारियों से भरपूर सहयोग प्राप्त होने वाला है। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को बहुत अच्छा कहा जाएगा। शेयर मार्केट इत्यादि में निवेश करते हैं तो अवश्य करिए, परंतु धैर्य के साथ कीजिएगा, अच्छा लाभ होगा। सोच समझ कर के निवेश करेंगे तो बड़ा लाभ आपको होने वाला है। परिवार के सदस्यों का सम्मान, इनसे विवाद नहीं। माता पिता की बात को काटिए मत, माता के स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतने वाला है। किसी बात को लेकर के यदि कोई चिंता है तो जीवन साथी से आप बातचीत कर सकते हैं, अपनी चिंता शेयर कर सकते हैं। प्रेमियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा, प्रेमी से आपको सहयोग मिलेगा। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो दिन अच्छा है, विशेष करके अगर कोई परीक्षा फॉर्म इत्यादि भरना है, कहीं कोई इंटरव्यू इत्यादि देना है तो उसके लिए आज का दिन आपके लिए ठीक है। और वही बात यदि आपके स्वास्थ्य की की जाए तो स्वास्थ्य को लेकर के सावधानी बरतिएगा, क्योंकि स्वास्थ्य में पुराना रोग आपको परेशान करना है, करने वाला है। आज शिव मंदिर में जाकर के दही और मिश्री का दान कराइएगा। लकी अंक आपके लिए आज पांच, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है और निवेश आप अवश्य करिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।